Hello Guys, आशा करता हूँ आप सब लोग एकदम मज़े में होंगे। तो जैसे कि अब हम जो अपनी वीडियो आज की जो बनाएंगे, हम बनाएंगे क्लैट के जो प्रीवियस ईयर का एग्ज़ाम हुआ था दिसंबर में 2022 में, उसके ऊपर आज हम जो ये वीडियो बना बनाने जा रहे हैं। कुछ Legal Reasoning के हम क्वेश्चन लेंगे, जिसमें हम दो जो आए थे पैसेज यानी कि पैराग्राफ जो आए थे Legal Reasoning के अंदर, उसके अंदर से हम दो पैराग्राफ को आज देखेंगे कि क्या उसके आंसर है क्या नहीं है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो आपको इसमें हेल्प ये लगेगी कि आपको एक तो पता लग जाएगा कि भाई किस तरह के क्वेश्चन है, कैसे उन्हें सॉल्व करना है, क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है सॉल्व करते टाइम और क्या क्या चीज़ें नहीं ध्यान में रखनी। पहली चीज़ें। दूसरी चीज़ है, आप ये काम ज़रूर करिए डेली। अगर आप अपनी ट्वेल्थ क्लास को में स्कूल में जा रहे हैं या फिर अभी आपकी कंप्लीट हो चुकी है, आप फिर से अटैम्प्ट सेकंड अटैम्प्ट दे रहे हैं क्लैट का, क्लैट का एलाइट का, किसी का भी आप अटेम्प्ट दे रहे हैं, सबसे पहली चीज़ ये करिए कि भाई एक न्यूज़पेपर इंग्लिश का जरूर पढ़िए, किसी भी उसका the Times of India, Hindu, कोई भी पढ़िए, लेकिन इंग्लिश का एक न्यूज़पेपर डेली पढ़िए, बेशक आधा घंटा पढ़िए लेकिन पढ़िए। क्योंकि क्लैट का पेपर ले लो, एलाइट का पेपर ले लो, किसी भी चीज़ का पेपर ले लो, उसमें इंग्लिश में पेपर आएगा। और उस टाइम पे अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है पेपर को लेकर, यानी कि जो लिखा रहता है वो आपको समझने में दिक्कत फेस होती है, जो जनरली आमतौर पर स्टूडेंट को होती है, अगर आपको हो रही है तो घबराने वाली बात नहीं है। न्यूज़पेपर डेली पढ़िए, हैबिट में लेकर आइए, तो धीरे धीरे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता चला जाएगा, आपको समझने में, अंडरस्टैंड करने में फिर दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि अभी आपके पास सफिशिएंट टाइम है चीज़ों को समझने का, सीखने का। अभी अराउंड पाँच महीने हैं, अगर आप डेली न्यूज़पेपर आधा घंटा भी पढ़ोगे तो काफ़ी आप देखोगे अपने अंदर इम्प्रूवमेंट। अगर आप स्कूल जा रहे हैं तो सुबह आधा घंटा पहले उठ जाओ, जल्दी उठ जाओ, एक आधा घंटा पहले बैठ के न्यूज़पेपर पढ़ लो, तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इम्पोर्टेंट काम है तो अच्छा है कि आप मॉर्निंग में ही उसको कर दो, तो पूरे दिन पे फिर वो डिपेंड नहीं रहेगा। तो एक तो न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ो, और जो लीगल पॉइंट के क्वेश्चन है वो मैं तो आपको कराते रहूँगा। Legal Reasoning और जीके आप मेरे पे छोड़ दो, करंट अफेयर वगैरह, ठीक है, वो मेरी तरफ से मैं कराऊंगा। अब आते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन, मतलब वो हम पैसेज उठाते हैं, ये मैं करा रहा हूँ जो दिसंबर में अभी जो हुआ था 2022 में क्लैट का पेपर, उसमें जो Legal Reasoning के क्वेश्चन आए थे उसमें से हम एक उठा रहे हैं पैसेज, ठीक है। स्क्रीन शुरू ही हो गई होगी अब तक, तो इधर स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि भाई लिखा आ रहा है सब कुछ, तो मैं पढ़ता जाऊंगा, आपको बताता जाऊंगा चीज़ें। आप भी क्वेश्चन पेपर ले लीजिए, अगर नहीं है आपके पास तो आप मेरे को बताइए, मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगा। प्रीवियस ईयर का आपको वहाँ से भी मिल जाएगा, क्लैट की अगर आप उस पर जाएंगे वेबसाइट पे, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको इधर से बताता चलता हूँ चीज़ें। तो शुरू करते हैं हमारा पहला पैसेज, जिसके हम बाद में फिर क्वेश्चन के आंसर सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं हमारी फर्स्ट पैसेज। तो इसके अंदर देखिए जैसे है, Previous year legal legal reasoning का क्वेश्चन है। चैनल लीगल मैंने सब्सक्राइब कर लो ना याद से, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो ना। अब स्टार्ट करते हैं अपना पैसेज से। जो ये पैसेज बात कहता है, कहता है quashing a case of cruelty. यहीं पर आप रुक जाइए। पहला वर्ड क्या है, एक मैं चीज़ और आपको बता दूं, हमेशा ना ये मत समझना कि पैसेज आएगा मैं बैठ के पैसेज में से आंसर दे दूंगा और मेरा पेपर निकल जाएगा। ऐसा गलती से भी दिमाग में लेके बात मत चलना। इसके पीछे का मैं रीजन बताता हूँ ऐसा क्यों है, क्योंकि एक बंदा जो पैसेज आया है उसके बारे में बातें जानता है, ठीक है। जैसे इसके अंदर क्वेश्चनिंग है, इसके अंदर 498 है, अगर किसी पर्सन को उस बारे में पता है और वो एग्जाम में आया है तो वो अच्छी तरह से जल्दी से इसको वो अंडरस्टैंड कर लेगा आराम से। लेकिन अगर आप गए हो, आपको क्योंकि आप लो बैकग्राउंड के अभी नहीं हो, आपने अभी ट्वेल्थ पास कर रही करी है या फिर अभी आप ट्वेल्थ कर रहे हो, तो इसमें आपको अभी एकदम से समझ नहीं आएगा। अगर हाँ आपको क्वेश्चन का मतलब पता हो या फिर आपको क्रुएलिटी 498 ए का मतलब पता हो, तब हो सकता है कि आप अच्छी तरह से इसका आंसर दे दिए। तो इसलिए मैं ये चीज़ कह रहा हूँ कि सिर्फ ये सोचना कि पैसेज आ रहा है, पैसेज में से तो आंसर ढूंढ के कर लेंगे, इतना ईजी भी नहीं है। तो इसलिए चीज़ें क्लियर करना, और जहाँ भी मेरे को लगेगा कि भाई ये चीज़ समझानी है, ये चीज़ बतानी है, मैं रुक जाऊंगा वहाँ बताऊंगा। तो इधर आया quashing a case of cruelty. सबसे पहले क्वेश्चनिंग वर्ड क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए दो तरह के क्रिमिनल अगर लॉ की बात करें, दो तरह के ऑफेंस होते हैं, एक होता है कंपाउंडेबल, एक होता है नॉन कंपाउंडेबल। कंपाउंडेबल कंपाउंडेबल वो ऑफेंसेस होते हैं जिनमें एफआईआर होने के बाद सेटलमेंट हो सकता है, ठीक है। ये छोटे ऑफेंसेस होते हैं, सीरियस नेचर के नहीं होते, छोटे छोटे ऑफेंसेस होते हैं। बट जो नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है वो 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 होते हैं ऑफेंसेस जो सेटल नहीं हो सकते, ठीक है। अब कौन कौन से, रेप हो गया, मर्डर हो गया, जो सीरियस नेचर के ऑफेंस है। पहली चीज ये समझ आ गई आपको कंपाउंडेबल नॉन कंपाउंडेबल की। अब मैं यहां बात कर रहा हूं कंपाउंडेबल की। अब 498 है कंपाउंडेबल, यानी कि ये सेटल हो सकता है, इसमें जो है सेटलमेंट हो सकता है। लेकिन ये सेटलमेंट कैसे होगा, हमेशा एक ध्यान रखना, कोई भी अगर एफआईआर हुई है तो वो जो अगर उसको एफआईआर को खत्म कराना है तो वो या तो हाई कोर्ट करेगा या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया करेगा ना। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को राइट है एफआईआर खत्म करने का। अगर एक बार एफआईआर रजिस्टर्ड हो गई उसके बाद सुप्रीम उसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को कोई राइट नहीं है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कौन से, करगडूमा कोर्ट हो गया आपका, साकेत कोर्ट हो गया, पटियाला हाउस कोर्ट हो गया, तीस हजारी कोर्ट हो गया, द्वारका कोर्ट हो गया, इनको राइट नहीं है एफआईआर खत्म करने का। और ना ही पुलिस को राइट है। पुलिस का कितना भी बड़ा ऑफिसर हो, कितना भी बड़ा ऑफिसर, किसी को भी राइट नहीं है एफआईआर खत्म करने का, ध्यान रखना है बात, ठीक है।
अब एफआईआर खत्म कौन करेगा, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट? तो ये जो quashing a case of cruelty है, तो ये क्रुएलिटी कहाँ है, 498 ए के अंदर of IPC, Indian Penal Code. तो ये जो खत्म करेगा ये करेगा हाई कोर्ट। तो ये क्वैशिंग जो है ना, क्वैशिंग करना होता है उसको खत्म करना, ठीक है। जब आप प्रैक्टिस में आ जाओगे, जब आप लीगल फील्ड में आओगे, तब आप ये सुनोगे कि 482 के अंदर क्वैशिंग होते हैं। उसके अंदर इनहेरेंट पावर दी गई है हाई कोर्ट को कि भाई अगर हाई कोर्ट चाहे, ठीक है, जस्टिस, इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस को देखते हुए, ठीक है, या फिर कहीं अब्यूज हो रहा हो पावर का, तो हाई कोर्ट को इनहेरेंट पावर दी गई है, ठीक है, वो अपनी मर्जी से डिसीजंस ले सकता है, कोई चीज उसको रोक नहीं सकती। 482 के अंदर ही है, तो इसी के अंदर ये एफआईआर, इसी सेक्शन के सहारे हम एफआईआर को खत्म, केस को, यानी कि क्योंकि एफआईआर होगी फिर केस शुरू हो जाता है, तो उस चीज को खत्म करवाने के लिए हम हाई कोर्ट में जाते हैं। तो ये जो quashing a case of cruelty है ना, क्वैशिंग मतलब यही है खत्म करवाना। तो कहीं भी आप क्वैशिंग पढ़ो आप समझ जाना ये किस बारे में बात की गई है। अब इसके अंदर हम आगे पढ़ेंगे। Quashing a case of cruelty that was filed against a man by his wife. एक क्वैशिंग है केस क्रुएलिटी का, ठीक है, जो फाइल किया गया है उसकी वाइफ द्वारा, ठीक है, पर्सन की। दी बॉम्बे हाई कोर्ट, आगे बॉम्बे हाई कोर्ट का जिक्र, यानी कि हाई कोर्ट की मैं बात कर रहा था। The Bombay High Court said that if a married lady is asked to do household work for the family, it cannot be said that she is treated like a maid servant. इसके अंदर ये सिंपल यही कह रहा, बॉम्बे हाई कोर्ट ये बात कह रहा है बॉम्बे हाई कोर्ट के अगर कोई मैरिड लेडी है, ध्यान रखना वर्डों का, मैरिड लेडी, और उसको बोला जाता है कि घर के वो काम वगैरह करे, ठीक है, फैमिली के लिए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसको एक मेड या सर्वेंट की तरह ट्रीट करा जा रहा है, ठीक है, ये नौकर या फिर काम वाली बाई की तरह उसको ट्रीट करा जा रहा है, ठीक है। इसके अंदर पहली चीज तो इन्होंने ये बोला है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट उस पर। The court was hearing an application by husband and his parents seeking that proceeding against them are quashed. अब ये वाला पॉइंट क्या कह रहा है, ये कह रहा है कोर्ट के अंदर हस्बैंड और उसके पेरेंट्स ने, क्योंकि केस किसने करा है, वाइफ ने करा है, किसके खिलाफ, अपने हस्बैंड और उनके पेरेंट्स के खिलाफ। तो इन्होंने लोगों ने, हस्बैंड और उसके पेरेंट्स ने, हस्बैंड के, उन्होंने हाई कोर्ट में एक एप्लीकेशन डाली है जिसमें वो कह रहे हैं प्रोसीडिंग जो उनके खिलाफ चल रही है, यानी कि जो केस उनके खिलाफ चल रहा है उसको वो क्वेस्ट कर दे, क्वेस्ट मतलब खत्म कर दे, ठीक है। अब थोड़ा नीचे आते हैं इसके अंदर।
हाँ, अब first information report, first information report हो गया एफआईआर। एफआईआर कौन से सेक्शन में आती है? 154 ऑफ इस चीज को हमेशा ध्यान रखना कि 154 ऑफ सीआरपीसी के अंदर एफआईआर आती है। बट एक चीज मैं आपको और बता दूं, एफआईआर वर्ड पूरी सीआरपीसी में कहीं नहीं है, तो अगर होगा तो क्या हेडिंग रहती है उसकी, रहती है information of cognizable offence. Cognizable offence की इंफॉर्मेशन, कॉग्निजेबल ऑफेंस क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी नहीं है। बस इतना एक दिमाग में रखने के भाई 154 में एफआईआर बताई गई है, ठीक है। इसमें लिखा गया है first information report was filed against the trio in September 2020, twenty, दो हज़ार बीस के अंदर एफआईआर हुई गई इनके around 9 month after the marriage, यानी कि शादी के 9 महीने बाद इनके खिलाफ एफआईआर हुई। Alleging that they hounded the woman for money to purchase a car, यानी कि वो महिला को हरास करते थे कि भाई हमें कार वगैरह खरीदनी है, ठीक है, उसके लिए वो उससे पैसे मांगते थे। और फिर क्या करते थे वो हरास्ड हर मेंटली और physically and treated her like a maid servant, examine the evidence. अब यहीं रुक जाओ। अब इसके अंदर जो एफआईआर डाली गई, एफआईआर के अंदर क्या क्या चीजें आई, एफआईआर के अंदर चीजें आई, सबसे पहले उसमें लिखा हुआ है एफआईआर के अंदर कि भाई एक तो हस्बैंड और उसके पेरेंट्स क्या करते हैं, उनसे पैसे मांगते हैं कार के लिए, ठीक है, और उनको मेंटली और फिजिकली हरास करते हैं, किसको, वाइफ को, और उसको ट्रीटेड करते हैं किसकी तरह, मेड सर्वेंट की तरह। ये बात उसने बताई, मतलब एफआईआर के अंदर मेंशन है। अब ये मैटर आया कोर्ट में, कोर्ट ने करा एग्जामिन इसको, ठीक है, एविडेंसेस वगैरह, क्योंकि कोर्ट भी तो देखेगा कि एविडेंस है भी या नहीं है, या फिर ऐसी हवा में बात चल रही है, ठीक है। जब कोर्ट ने एग्जामिन करा एविडेंसेस, तो court found that there was no merit to the women's allegation. तो कोर्ट ने क्या फाइंड करा, कोर्ट ने देखा कि भाई ऐसा कोई भी ग्राउंड नहीं है जो वुमेन ने इन पे आरोप लगाए हैं, यानी कि उसकी वाइफ ने जो अपने पति और अपने सास ससुर पे जो आरोप लगाए हैं उसके खिलाफ किसी भी तरह का कोई भी एलिगेशन नहीं है इसके अंदर, ठीक है। कोर्ट ने ये फाइंड करा कि भाई कोई भी एलिगेशन वगैरह नहीं है। ये आ गया। इसके बाद आ जाओ नेक्स्ट, द कोर्ट सेड, कोर्ट ने बोला that though the FIR says that she was treated properly for about a month, Then like a maid servant, there are no detail of what this meant. इसका मतलब क्या है? अब कोर्ट ने क्या बोला, कोर्ट ने बोला कि ये जो एफआईआर के अंदर मेंशन है कि भाई उन्होंने महीना भर अपनी बीवी को और अपनी बहू को उन्होंने ट्रीट करा सर्वेंट और उसकी तरह, मेड की तरह, बट इसका कोई भी प्रूफ उनको ऐसी कोई भी डिटेल नहीं मिली, ठीक है। कोर्ट ने एग्जामिन करा, कोर्ट ने बोला भाई एफआईआर के अंदर इतनी बातें लिखी हुई है, क्योंकि एफआईआर के अंदर एक यहाँ पे ये वाला वर्ड भी लिखा हुआ है कि भैया उसको हरास करा mentally physically, treated her like a servant, maid servant, but यहाँ कोर्ट ने बोला कि उसको कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं मिलता, ठीक है, और कोई भी ऐसी डिटेल नहीं मिलती जिसके अंदर उसको पता लगे कि भाई ये सर्वेंट या फिर ऐसी कोई बात भी है, ठीक है। फिर कोर्ट ने क्या बोला, the court added if a married lady is asked to do household work for the purpose of family. अब कोर्ट यहाँ कह रहा है अगर मैरिड लेडी को अगर कोई ये बोलेगा कि भाई आपको काम करना है घर का, ठीक है, फैमिली के लिए हाउस होल्ड वर्क, घर का काम करना है, ठीक है, it can not be said it like a maid servant. तो ये नहीं कहा जाएगा कि भाई उनको मेड या सर्वेंट की तरह ट्रीट करा जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक सिंपल एग्जाम्पल देता हूँ। मान लो आपके सामने पड़ोस में हस्बैंड वाइफ रहते हैं, ठीक है, सास और ससुर भी रहते हैं, तो हस्बैंड अपनी वाइफ से कह रहा है कि भाई घर का काम वगैरह कर लो, ठीक है, वो तो वाइफ चली गई कोर्ट में, वाइफ चली गई थाने में, वाइफ ने करा दिया एफआईआर। वाइफ क्या कह रही है कि भाई मेरे को ये बोल रहा है कि वो मेड की तरह मेरे से ट्रीट कर रहा है, मेरे को प्रेशर कर रहे हैं वो उसके लिए कार के लिए, और मेरे से उसकी तरह ट्रीट कर रहे हैं मेरे को मेड और सर्वेंट की तरह। ये चीज़ आ गई आपको समझ, ठीक है। फिर जब वो फिर हाई कोर्ट चले गए इसको ख़त्म करने के लिए, जब हाई कोर्ट ने देखा तो हाई कोर्ट ने बोला भाई मेरे को तो कोई भी ऐसा एविडेंस मिला ही नहीं जिसमें ऐसा लगे कि आपको ट्रीट किया गया है हस उसकी सर्वेंट की तरह, ठीक है, मेड सर्वेंट की तरह वो किया गया। तो कोर्ट ने फिर ये भी बोला अगर कोई घर का मतलब हस्बैंड ये भी कह रहा है अपनी वाइफ से कि भाई घर का काम वाम कर लो, तो ये इसका मतलब ये नहीं है कि ये क्रुएलिटी होगी, ये ऐसी कोई भी चीज नहीं होगी जो कोर्ट ने कहा। अब आ जाओ, the court held that that mere use of word harassment mentally and physically in FIR is not sufficient to constitute an offence of 498 of IPC. अब आ गया 498 है। अब मैं आपको बताता हूँ 498 है क्या क्या। अगर आप नेट पे ढूंढो, नेट पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, या मैं एक स्लाइड डाल दूंगा यहाँ पे, आपको इजीली वहाँ पे पढ़ के आप समझ जाओगे। मैं आपको बताता हूँ, देखिए क्या होता है।
498 है ऑफेंस है, उसमें क्या था कि हस्बैंड या फिर उसके रिलेटिव, ठीक है, अगर हस्बैंड अपनी वाइफ को या फिर हस्बैंड के रिलेटिव, ठीक है, उसको मेंटली और फिजिकली, ठीक है, वो करते हैं, हरास करते हैं मेंटली या फिजिकली, ठीक है, या तो उससे डिमांड करते हैं पैसों की या कुछ भी एक्स वाई जेड जो भी चीज़ करते हैं वो मेंटली या फिजिकली, वो सब क्रुएलिटी में आता है। ये हो गया 498 है, इसमें सज़ा वगैरह दे रखे है, पनिशमेंट वगैरह क्या है। एक चीज़ समझ आ गई। दूसरी चीज़ मेंटली फिजिकली कैसे, फिजिकली हो सकता मार पिटाई, ठीक है, मार पिटाई करके या खाने पीने का सामान फेंक के, ये चीज़। मेंटली कैसे होगा, मेंटली उसको टॉन्टिंग करके, ताने करके। एक बड़ा फेमस डायलॉग रहता है कि भाई अक्सर सुनते हैं हम टीवी वगैरह में भी कि भाई तू अपने बाप के यहाँ से क्या लाई है, या तेरे बाप ने यही सिखा के भेजा है। बहुत सुना होगा आपने जनरली ये भी घरों में या टीवी वगैरह में। तो ये वाले जो डायलॉग है जो मेंटली वो जा रहा है प्रेशर, तो इसको मेंटली क्रुएलिटी कहते हैं। लेकिन ये कह देना वाइफ को कि भाई घर का काम वगैरह कर ले, तो ऐसा कोई भी वो नहीं है। और कोर्ट ने ये भी कहा है कि भाई जो हम देखेंगे इसके अंदर दे मेयर यूज वर्ड हरासमेंट, जो हरासमेंट वर्ड यूज करा है, ठीक है, हरासमेंट मेंटली या फिजिकली, वो सिर्फ एफआईआर के अंदर डाल देने का मतलब ये नहीं है कि सेक्शन 498 बन जाएगा, नहीं। 498 के इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उनको देखा जाता है, अगर उनमें सारा की कंडीशन सेटिस्फाइड है तभी 498 लगेगा, अगर कंडीशन सफिशिएंट नहीं है तो फिर वो नहीं लगेगा, ठीक है। समझ आ गया 498 है, अगर आपको पढ़ना है पढ़ लेना। इसके बाद which punishes the husband और a relative of husband of a woman who subjects to cruelty in any way, ये वही है, ठीक है, इसमें कि भाई पनिशेस वगैरह रिलेटिव या उसको, क्योंकि दो कोई इसमें लिया जाता है सेक्शन में, या तो हस्बैंड या फिर उसके relative. It is interesting to note that the section 498 of IPC also provide that if a married woman it is actually treated like a maid servant, it would be an offense under that section. अब ये क्या बात कह रहा है, ये कह रहा है बड़ा इंटरेस्टिंग है ये चीज़ देखनी कि 498 है, ये भी कहता है कि अगर वुमेन को आपने, ठीक है, मेड या सर्वेंट की तरह ट्रीट करा तो ये इसके अंदर ऑफेंस हो सकता है। अब थोड़ा कंफ्यूजन आपके मन में आ गया होगा, मेरे को जो लग रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ क्या, देखो इसमें ये कह रहा है कि भाई वुमेन जो है उसको मेड सर्वेंट की तरह अगर ट्रीट करा तो ये 498 के अंदर जाएगा। बट ऊपर कोर्ट क्या कह रहा है, कोर्ट कह रहा है भाई मेरे को नहीं लगता कि अगर किसी को ये बोल दे कि घर का काम कर लो, ठीक है, हाउस होल्ड वर्क, वर्क कर लो, तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको आप ट्रीट कर रहे हो मेड या सर्वेंट की तरह।
समझ आ गया दोनों में सिनेरियो। एक में कह रहा है अगर आपने ट्रीट कर दिया मेड या सर्वेंट की तरह तो आप आ जाओगे सेक्शन 498 के अंदर। एक कह रहा है जब हाई कोर्ट गया, Bombay high court, Bombay high court कह रहा भाई मेरे को कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं लगा कि आपको ट्रीट करा गया हो उसकी तरह, या आपको मेंटली या फिजिकली तौर पर वो करा गया हो, हरासमेंट आपके साथ करी गई हो, ये चीज बोली गई है, ठीक है। अब इसके बाद यही कह रहा है extract with the edit and division from if a wife is asked to do household work does not mean she is treated like a maid. Bombay high court ने बोला है। दी वायर जो न्यूज़पेपर है उसकी ये हेड वो था पैसेज, उसके अंदर आया था ये आर्टिकल, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन, ये होपफुली मेरे हिसाब से तो यार आपको समझ आ गया होगा, इसमें कोई मतलब इतना बड़ा कोई हार्ड नहीं है, आपको समझ आ गया होगा चीज़ है। अब आ जाओ क्वेश्चन सोल्व करते हैं। क्वेश्चन केयरफुली ध्यान रखना, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, जितना इस पैसेज के अंदर पूछा गया है ना, हमें आंसर वही देना है, हमें फालतू का ज्ञान नहीं लगाना इसमें, ना दिमाग लगाना ना ज्ञान। जितना हमसे पैसेज में पूछा गया मतलब बताया गया उतना ही हमें आंसर देना, बट हमें नॉलेज पहले होने चाहिए। अगर आपको 498 है मतलब ही नहीं पता कि क्या है क्या नहीं है, ये पढ़ के आपको क्लैरिटी होगी लेकिन इतनी नहीं होगी जितनी पहले से अगर आपको उस चीज़ के बारे में पता हो तो होगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अपने कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर कर लो ना। बहुत से लोग मैंने देखा बोलते हुए, बहुत से स्टूडेंट हालांकि कि भाई एक वही तो है, अब तो पैसेज बेस्ड आ गया वो देखेंगे, इतना ईजी नहीं है। अब आ जाओ क्वेश्चन पे, अब क्वेश्चन पे बात करते हैं। Ashwin and Ashima were married in February 2020, ठीक है, इन दोनों की शादी हुई 2020 में। In March 2020 Ashwini asked Ashwin asked Ashima to take care of all their household work such as cooking, cleaning and other domestic chores, and she was and he was very busy with his professional responsibility. ठीक है, हस्बैंड बिजी अपनी रिस्पॉन्सि मतलब प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी में। Ashima claims that this amount to treating her like a maid servant, ठीक है, and constitute an offence under section 498 of IPC. Applying the Bombay High Court, is she likely Bombay High Court to succeed? इसके अंदर ये सिंपल वही वाली बात कह रहा है जो ऊपर है कि भाई उसने अपनी वाइफ से बोला कि भाई जो डोमेस्टिक काम वगैरह वो करिए, ठीक है, और वो बिजी है अपनी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी में, ठीक है। अब अशीमा जो थी उसने सेम केस डाल दिया 498 के ऊपर, ठीक है, और ये बोल दिया कि भाई ऐसे ऐसे मेरे को मेड सर्वेंट के काम करा रहा है, तो ये इसके अंदर है। अब ये कह रहा है जो ऊपर हाई कोर्ट की जजमेंट दी गई है, जो डिसीजन दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग बताओ कि वो केस कर सकती है या नहीं कर सकती। सक्सीड का मतलब कि वो उसका केस चलेगा या नहीं चलेगा या क्या रहेगा। अब इसके अंदर आ जाओ, क्वेश्चन देख लेते हैं पहले क्या क्या है। देखिए ए जो पार्ट है, ए कह रहा है yes since Ashwin had only asked Ashima to do their household work and not for other. इसमें ये कह रहा है केस चलेगा, क्यों चलेगा, ठीक है। ये इसलिए कह रहा है कि केस इसलिए चलेगा क्योंकि अश्विन ने आशिमा को हाउस होल्ड वर्क के लिए बोला और किसी और के लिए नहीं बोला। तो हाउस होल्ड के लिए बोल दिया, ऊपर हमने पहले ही पढ़ लिया था कि कोर्ट ने बोला अगर हाउस होल्ड वर्क के लिए कहा है तो फिर उसका केस बनता नहीं है, ये तो फिर है गलत। अब आ जाओ अगले पे, सी वाला पॉइंट देख लेते हैं पहले, पहले एस वाले देख लेते हैं। Yes since Ashwin asked Ashima to do household work for themselves as well as others, ये भी नहीं है, इसका कोई लॉजिक ही नहीं बनता। अब आ जाओ डी वाले पे। No since threatening a married woman like a maid servant would not amount an offence under that section, ये भी पता नहीं क्या ही कह रहा है, तो ये भी नहीं, डी वाला भी आपको नहीं बनता क्योंकि कह रहा है since treating a married woman like a maid servant would not amount offence of under, ये तो बहुत ही गलत कह रहा है। ये तो कह रहा है कि अगर मेड एंड सर्वेंट की तरह उसको वो ट्रीट करोगे तो वो तो ऑफेंस बनता ही नहीं, ऐसा नहीं है। ऊपर लिखा हुआ है, मेंशन है कि अगर उसकी तरह ट्रीट करेगा मेड और सर्वेंट की तरह तो वो ऑफेंस होगा। अब आ जाओ बी पॉइंट के अंदर। No since Ashwin had only asked Ashima to do their household work not for others. अब इसके अंदर क्या है, ये नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि वही वाली बात है, उसने उसको हाउस होल्ड का काम करने के लिए बोला है, कोई और काम करने के लिए नहीं बोला, ठीक है। अब ए वाला जो है, ये ए वाला जो पॉइंट था, ये कह रहा था हाँ बन सकता है, क्यों? क्योंकि उसने सिर्फ उसको काम करने के लिए बोला है घर का, ठीक है, कोई और नहीं बोला। तो ऊपर हमने पहले पढ़ लिया था कि घर का अगर काम करने के लिए बोला है तो वो उसके अंदर नहीं आएगा, तो इसके अंदर जो हमारा बी पॉइंट है वो राइट होगा, क्योंकि इसमें कह रहा है कि वो केस वो सक्सीड नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा जो उनने फोर नाइनटी एट में, क्योंकि अश्विन ने जो सिर्फ उसको अशीमा को घर का काम करने के लिए बोला है, ठीक है।
कोई और चीज़ नहीं बोली। और ऊपर हमने पढ़ ही लिया था कि कोर्ट ने स्पेसिफिकली वो चीज़ मेंशन कर दी थी। अब आ जाओ क्वेश्चन अगला। ये जो 66 क्वेश्चन है, 67 है, जो मेरे पे क्वेश्चन पेपर था, ये मैंने उसके अकॉर्डिंग सेट करा। हो सकता है आप पे जो क्वेश्चन पेपर हो उसका नंबरिंग वगैरह अलग हो तो मैच कर लो ना, क्योंकि सेट आते हैं ना अलग अलग, तो वो मैच कर लो ना। या हो सकता है आपके पास बुक हो उसके अंदर हो तो थोड़ा मैच करके चलना, ठीक है। क्वेश्चन यही है, क्वेश्चन में चेंज नहीं होगा, क्वेश्चन नंबर में चेंज हो सकता है। अब आ जाओ क्वेश्चन 67 पे। इन अप्रैल 2020 यानी कि 2020 में Ashwin's friend Rakesh visits Ashwin and Ashima's home. उनका कोई फ्रेंड है राकेश, वो उनके घर आया and stays with them for a few days, कुछ दिन वहां रहा। During his visit he is very mean to Ashima and uses abusive language with her. ओ भाई, अब इसके अंदर ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि <clears throat> वो आया वहां उनके घर पे रहने लगा, अश्विन और अशीमा के, ठीक है। अब वो वहां पे रहने लगा, अब वो क्या कर रहा है, वो थोड़ा मिसबिहेव करने लग गया अशीमा के साथ। अब इस दौरान वो अशीमा के साथ एब्यूजिव लैंग्वेज वगैरह भी यूज करने लग गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या कह रहा है, he also threw a plate at her one evening when he was unhappy with the meal that she had prepared. अच्छा, अब क्या हुआ, एक बार उसने गुस्से में प्लेट फेंक दी एक इवनिंग को, क्योंकि वो खाने से खुश नहीं था। <laughs> मतलब गट फीलिंग देखो बंदे की है, क्या गट फीलिंग है यार, ऐसे कौन मतलब अपनी वाइफ को देख थोड़ी लेगा, वो तो भगा देगा। अब इसके बाद क्या हुआ, सीरियस नोट पे आ जाता है। Ashima now claim that Rakesh has committed an offence under section 498 of IPC. Is she likely to succeed? अब बताओ इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन ये रहा, मैं सारे ऑप्शन कोशिश करता हूँ आपको दिखा दूँ। हाँ, अब मेरे को बताओ इसमें क्या आंसर हो सकता है, खुद मन में सोच लो। इसमें ये कह रहा है no since Rakesh action were perfectly justifiable for a man who does not get a well cooked meal. बड़ा ही भाई याद हुआ ये तो। Yes, since Rakesh uh, used abusive language and throwing the plate at uh, Ashima clearly amount to cruelty. No, और सी जो ऑप्शन है वो कहता है no since Rakesh is not her husband nor is he related to Ashwin. Okay, D point जो डी ऑप्शन है वो कहता है yes since Rakesh was staying at Ashwin and Ashima's house home at the time of the incident. बताओ क्या हो सकता है। मैं आपको एक चीज बताता हूँ इसके अंदर, देखो हो सकता है आपने ढूंढ भी लिया हो आंसर, ढूंढ लिया तो बहुत बढ़िया, नहीं ढूंढा तो मैं बताता हूँ। देखो एक सिंपल सी बात है, 498 है जो सेक्शन है वो अप्लाई किन लोगों पे होता है? दो टाइप के लोगों पे। मेरी हैंड राइटिंग बहुत बढ़िया है, ज़्यादा ध्यान मत देना, ठीक है। दो टाइप के लोगों पे, कौन? एक तो खुद हस्बैंड हो गया और दूसरा कौन हो गया? दूसरा हो गया जो इसके रिलेटिव हैं, ठीक है, किसके? हस्बैंड के। जो हस्बैंड के रिलेटिव हैं उनका दो बंदों के होता है, ठीक है। अब इसमें जो ये था राकेश जो पर्सन है, ये, ये जो राकेश है ये इसका हस्बैंड है? नहीं। ये इसका रिलेटिव है, है या नहीं है? अब ये इसका रिलेटिव है या नहीं है ये कैसे पता लगेगा? क्योंकि आपको तो पता ही नहीं रिलेटिव में ले सकते हैं नहीं ले सकते। तो उसके लिए अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपको लॉ की है कुछ नॉलेज, तो तब आप इसका आंसर दे सकते हैं, वरना आप थोड़ा फंस जाओगे इसका आंसर देने में। तो मैं बताता हूँ रिलेटिव कौन हो सकता है, या तो उसकी कोई फैमिली मेम्बर हो या फिर कोई ब्लड रिलेशन में आ रहा हो कोई बंदा, ठीक है, वो रिलेटिव हो सकता है, या कोई एडॉप्ट कर रखा हो वो रिलेशन में हो सकता है, ठीक है। जो फ्रेंड है वो रिलेशन में, जो फ्रेंड है वो रिलेशन में नहीं आता, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। अब आपको आंसर पता लग गया, मैं बताता हूँ, ठीक है। ये तो भाई याद है, इसको तो हटा दो, पता नहीं क्या ये वो कर दिया, ठीक है। अब आ जाओ बी में। So use abusive language, throwing the clearly amount to cruelty. Cruelty नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि जो राकेश है वो उसका ना तो हस्बैंड है, ठीक है, ना ही वो उसका रिलेटिव है कोई, तो ये भी कुछ भी नहीं होगा। इसके बाद आ जाओ डी पॉइंट पे आ जाओ, मैं डी पहले। Yes, since Rakesh was staying at Ashwini house and Ashima's home at the time of the incident, ये भी नहीं होगा, ये तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है, ये होगा। अब कैसे? Since Rakesh is not her husband, ना तो वो उसका हस्बैंड है और ना ही उसका कोई उसका रिलेशन है, ठीक है, रिलेटेड है ही नहीं वो, मतलब रिलेटिव, ठीक है, ना वो इसका रिलेटिव है ना ही वो इसका हस्बैंड है, ठीक है, तो वो कर सकती है केस इसके ऊपर, आईपीसी का नहीं कर सकती, ठीक है। तो 67 का सी पार्ट है। अब आ जाओ 68 पे, नेक्स्ट वाले पे। Frustrated and upset with her marriage, Ashima apply for and is granted a divorce for Ashwin, okay, in November 2020. Since she and Ashwin had been a friend for many years before they got married, okay, she stays in touch with him. She moves into her own apartment and start going to office regularly at a new job. ठीक है। Ashwini is very upset at this and start threatening Ashima very और ट्रीटिंग, ठीक है, सॉरी थ्रेटनिंग पढ़ रहा हूँ उसको, treating Ashima very cruelly. Ashima again claimed that Ashwini had committed an offence under section 498 of IPC. Is she right? देखो अब ये क्या कह रहा है, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट और अपसेट होने के बाद अशीमा ने डिवोर्स के लिए अप्लाई करा और उसको डाइवोर्स मिल गया नवंबर 2020 में। ठीक है भाई। उसके बाद क्या करा उसने, वो दोनों काफ़ी टाइम से फ्रेंड थे, काफ़ी टाइम से, ठीक है, शादी से भी पहले वो फ्रेंड थे, ठीक है। अब अशीमा ने क्या काम करा, अशीमा चली गई अपने अपार्टमेंट में, ठीक है, and start going to office regularly at a new job. अब वो अपना मतलब अब भाई डिवोर्स हो गया, अब सेपरेट हो गए, वो अपनी जगह जा रही है, वो अपना काम कर रहा है। बट जो अश्विन था वो वेरी अपसेट था इन सब चीज़ों को देख के, और फिर वो उसके साथ क्रूअली बिहेवियर करने लगा हो, कुछ भी कर रहा हो, ठीक है। अशीमा ने क्या करा, अशीमा ने वो डाल दिया claim, again claims that Ashwin has committed an offence under section 498 है। उसने फिर से वो क्रुएलिटी का केस डाल दिया अश्विन के ऊपर। तो ये उसके अंदर आ सकता है, नहीं आ सकता, क्या होगा? तो मैं आपको एक बात बता देता हूं। देखो, जब शादी हो जाती है तो आपका स्टेटस सिंगल से क्या हो जाता है, मैरिड, ठीक है, मैरिटल, यानी कि आप मैरिड हो, सिंगल आपका नहीं रहता स्टेटस। फिर जब डाइवोर्स हो गया, डाइवोर्स होने के बाद आपका स्टेटस क्या हो जाएगा, ठीक है, या तो डाइवोर्स ही कह लो या फिर कह लो मैं वो सिंगल, मतलब आप फिर से सिंगल हो गया, डाइवोर्स ही, ठीक है। अब आप हस्बैंड वाइफ नहीं हो। अब अगर हम सेक्शन 498 ए की जो पढ़ेंगे डेफिनेशन, ठीक है, अगर सेक्शन 498 ए पढ़ेंगे या ऊपर देखेंगे तो मतलब जो जजमेंट वगैरह है अगर जाके उसके अंदर हम देखेंगे, ठीक है, तो उसके अंदर वर्ड क्या मेंशन है, वर्ड मेंशन है हस्बैंड एंड वाइफ, ठीक है। वहाँ सिंगल स्टेटस की बात नहीं है, वहाँ कह रहे हैं, वहाँ बात कर रही है कि हस्बैंड या वाइफ, यानी कि आपका स्टेटस ऐसा हस्बैंड या वाइफ है या नहीं है। अगर आपका उस टाइम पे स्टेटस है तो कर सकते हो, वरना नहीं कर सकते। अब ये सब चीजें जो हुई, जो ये बता रही है जो अशीमा है, उसके साथ कब हुई है ये चीजें? ये हुई है शादी का जब उनको डाइवोर्स मिल गया, डाइवोर्स होने के बाद जब वो लग रह रहे हैं तब हुआ है, तो तब आप दोनों का स्टेटस जो है वो अब रह गया एक सिंगल का या फिर डाइवोर्सी का। अब आपका स्टेटस मैरिड वाला नहीं है, अब आप मैरिड नहीं हो। बट 498 अप्लाई किन पे होता है? 498 अप्लाई तब होगा जब उन दोनों की या तो हस्बैंड वाइफ होते तब अप्लाई होता। तो जब हस्बैंड वाइफ है ही नहीं तो 498 बनता ही नहीं, तो वो कर सकते क्लेम या नहीं कर सकती? तो वो क्लेम नहीं कर सकती। अब आ जाओ ऑप्शन में। Yes, since Ashwin has, as we are told, treated her, ये गलत है बिल्कुल ही।
Yes since Ashwin has been her husband, नहीं ये बिल्कुल गलत। No since was under said the Anshima, अरे नहीं ये तो बिल्कुल ही पता नहीं, ये नहीं है बिल्कुल ही, हाँ ये वाला सही है। No since she is not longer married to Ashwin, ठीक है, जब वो अब अश्विन का जब वो स्टेटस है ही नहीं, ठीक है, अब वो मैरिड ही नहीं है क्योंकि उनका हो गया डाइवोर्स, तो ये वाला डी पॉइंट सही है। अब आ जाओ नेक्स्ट पे जल्दी से। Assume that the government passes a new law in January 2021 called the Protection Right of Married Women Act, ठीक है, इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस एक नया एक्ट आ जाता है, ठीक है, वो कह रहा सोचिए एक नया एक्ट आ जाता है जनवरी 2021 में, जिसको बोला जाता है protection, protection of right of married women act 2021, जिसको शॉर्ट फॉर्म में P O M W A बोला जाएगा। तो यहाँ पे मैं इतना बड़ा नहीं बोलूँगा, यहाँ मैं नया एक्ट बोल दूँगा, आप समझ जाना न्यू एक्ट अगर मैं वर्ड यूज़ करूँ तो मैं इसकी protection of rights of married women की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अकॉर्डिंग टू विच, इस एक्ट के हिसाब से asking a married woman to take care of household chores would be an offence. अब इसके अंदर देखो, इसके अंदर ये कह रहा है कि एक एक्ट आया 2021 के अंदर, जिसके अंदर ये कहा गया कि भाई अगर आप मैं अपनी वाइफ से, मैरिड वुमेन से अगर आप बोलोगे कि भाई घर के काम कर, हाउस होल्ड के काम कर, ठीक है, टेक केयर कर, तो वो एक ऑफेंस होगा, ठीक है। कब आया ये? ये आया जनवरी 2021 में, गवर्नमेंट ने पास कर दिया ये लॉ, ठीक है। जो new act also provides that if a man commit such an offence he would have to pay compensation to the women. Women को कंपनसेशन पे करना पड़ेगा इस केस में। तो the new act even applies to action that were committed any time in 3 year prior to new law coming into force and even if the man and woman involved in the matter were no longer married. अच्छा, इसके अंदर ये सिंपल यही बात कह रहा है कि भाई मान लीजिए इस एक्ट के जो ये एक्ट फोर्स हुआ है, ठीक है, the act even apply to action that were committed in any time in 3 year prior to new law of coming into force, यानी कि अगर इससे पहले भी 3 साल के, यानी कि 3 साल से मतलब 2021 में आया, अगर 3 साल पहले का भी कोई, 3 साल तक भी कोई प्रायर कोई ऑफेंस है ऐसा हुआ है या कुछ भी ऐसी चीज़ हुई है, तो ये उसके अंदर आ जाएगा, ठीक है, ऑफेंस के अंदर आएगा ये इवन, यानी कि 2018 की ये बात क्या रहा है, यानी कि 2018 तक वो हो सकता है।
ये 2018 थोड़ा फनी बना, एक्चुअली मैं माउस से कर रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा दिक्कत आ रही है क्योंकि थोड़ा सरफेस स्मूथ नहीं है। आ, इसके बाद even if man and women involve in matter were no longer married, ठीक है। Upon hearing about this new law Ashima once again alleged that the Ashwin had committed an offence under section claim compensation under pay for his action. Is she right? Uh, she will. Uh, Ashima. Upon hearing about. तो इसके अंदर यही कह रहा है अगर अब अशीमा अगर केस जो है अगर अब अशीमा केस उस पर करती है तो वो सही रहेगा या नहीं रहेगा या क्या रहेगा, ठीक है। तो हो सकता है या नहीं हो सकता अगर वो इस एक्ट के अंदर करती है, ठीक है। अब इसने बोल दिया फोन, अगर भाई मैरिड वुमेन को बोला तो आप फंस सकते हो, ठीक है, ऑफेंस माना जाएगा, तो अब इसके अंदर आ सकता है या नहीं आ सकता, ठीक है। 3 year prior to a new law coming into force even if a man and woman involved in matter were no longer married. अब आ जाओ उसके आंसर पे। Ashima is right about Ashwin committing an offence. Ashima is right about committing an offence under section 498, but she will not get compensation under. Uh, अच्छा, अब ये कह रहा है कि अशीमा, अभी ऊपर आपको क्वेश्चन समझ आ गया ना, क्वेश्चन मैं एक और बार बताता हूँ। अब ये कह रहा है जो 498 के मैं क्लेम करा था अशीमा ने, ठीक है, तो अब वो कंपनसेशन वगैरह ले सकती है या नहीं ले सकती, और उसने कोई ऑफेंस कमिट करा है 498 के अंदर, नहीं करा या क्या सीन है। तो इसके अंदर ए जो पॉइंट है, ए पॉइंट ये कह रहा है कि Ashima is right about Ashwin committed an offence under section 490 but she will not get compensation under, वो अभी नहीं, ये गलत है, मैं बताता हूँ कैसे। 498 की तो बात ही नहीं कर रहा ना वो, वो तो एक नया एक्ट लेके आया जिसमें उसने बोला अगर आपने अपनी वाइफ को ये कह दिया कि भाई ये वाला काम कर तो फिर आप उससे कंपनसेशन क्लेम कर सकती है वाइफ, बट 498 का तो ऊपर जिक्र ही नहीं है कहीं भी। इस एक्ट तो ये पूरा एक्ट जो है, ये जो एक्ट है पूरा, ये पूरा एक्ट, ये तो 498 की बात ही नहीं कर रहा, ये तो सिंपल अपनी एक्ट की बात कर रहा है। तो जब 498 का जिक्र ही नहीं है तो 498 ऑफेंस बन कैसे सकता है, और ये कह रहा है कंपनसेशन नहीं मिलेगा, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। अब आ जाओ सी पॉइंट पे। Ashima will get compensation under the this act and she is also right about Ashwin committed an offence. वो वही सेम चीज नहीं कह रहा, कंपनसेशन भी मिल जाएगा उसको और ये ऑफेंस भी बन जाएगा 498 है। हमेशा ध्यान रखना पढ़ते हुए ना, जब आप कभी भी पैसेज वगैरह पढ़ो पर चीज में ध्यान रखना कि भाई 498 है, 498 की तो बात ही नहीं कर रहा वो, जब बात ही नहीं कर रहा तो ऑफेंस फिर कैसे मैं मान लूँ उसको, ठीक है। Ashima will neither get compensation under no she is right about Ashwin committed and वो नहीं। अगर इसके अंदर देखो डी वाले में वो कह रहा है उसको कंपनसेशन नहीं मिलेगा, बट ऊपर कहा है कि अगर सेम ऐसी ही कंडीशन जो थी उसमें मिल सकता है नहीं, तो उसमें भैया कंपनसेशन तो मिल सकता है, क्योंकि वो कह रहा भैया ऑफेंस है। अगर आपने अपनी वाइफ को कह दे कि भाई ये वाला काम कर इस वाले क्वेश्चन के हिसाब से, तो ये जो न्यू एक्ट आया ये कहता है कंपनसेशन मिलेगा वाइफ को। तो ये जो बी वाला पॉइंट है ये क्या कहता है इसको देखता है, Ashima will get compensation under the POMWA but she is not right about Ashwin committing an offence under section 498 of IPC। ये बिल्कुल सही है आंसर आपका। अशीमा कंपनसेशन तो ले सकती है लेकिन 498 नहीं बनेगा। ये वाला हो गया आपका, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट सेक्शन में, ओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। Assume that in March uh, 2021 the government changed section 498 of IPC. The effect of this change is that asking a married woman to do household uh, chores even for their own family by herself would be considered cruelty and therefore an offense under this section. यहीं रुक जाओ, यहाँ पे यहाँ रुक जाओ। अब ये पूरा क्या बात कह रहा है, ये ये बात कह रहा है कि मान लीजिए 2021 में मार्च में गवर्नमेंट ने चेंज कर दिया 498 के अंदर। गवर्नमेंट ने ये बोला, उस सेक्शन में ऐड ये ऐड कर दिया कि भाई अगर आप अपनी वाइफ को बोलोगे कि भैया घर के काम कर, ठीक है, ठीक है, हमारी फैमिली के लिए, तो अब वो ऑफेंस क्रुएलिटी के अंदर आ सकता है, ठीक है, therefore an offence under this, ठीक है। Some days after this change comes to effect, Shamita Amisha's friend at work, ठीक है, एक शमिता नाम की है लेडी, वो कौन है, वो अशीमा की फ्रेंड है। वो अशीमा की कैसे फ्रेंड है, जहाँ अशीमा काम करती है वहाँ पे वो भी काम करती है और वो उसकी फ्रेंड है। Tell her that her husband has been forcing her to do all the household work by herself, ठीक है। अब इसमें जो है वो बताती है इस बारे में कि भैया जो मेरा हस्बैंड है मेरे को वो फोर्स करता रहता है काम के। तो जो अशीमा है, tell Shamita that her husband's action would amount to an offence under section 498 of IPC। अब क्या होता है, जो ये है इसकी फ्रेंड शमिता, शमिता इसको वही बताती है कि भाई जो मेरा हस्बैंड है वो मेरे को फोर्स करता है घर के काम वाम करवाने के लिए कहता है। तो अशीमा अब बोलती है अपनी फ्रेंड को बताती है कि भाई जो हस्बैंड है तेरा वो इसके अंदर क्रुएलिटी कर रहा है, 498 ए के अंदर वो आ सकता है, ठीक है, 498 ए के अंदर हस्बैंड तेरा आ सकता है वो, क्योंकि वो क्या ऑफेंस कर रहा है, वो कर रहा है क्रुएलिटी का offence.
Even though Ashima herself has been unsuccessful in having Ashwin convict under the section in past. ये वही क्या है, ये बात कह रहा है कि जब उसको खुद नहीं मिला, ठीक है, जो भी जस्टिस वो चाह रही थी, ठीक है, जो केस वो डाल रही थी उसको उसमें कुछ भी नहीं मिला, बट वो उसको एडवाइस दे रही है, क्या ये एडवाइस सही है या नहीं है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ कंडीशन थोड़ी चेंज हो गई। वहाँ पे 498 में हाउस होल्ड को नहीं मान रखा था, अगर हाउस होल्ड के काम के लिए हस्बैंड क्या देता, लेकिन यहाँ पे हस्बैंड ने कहा है हाउस होल्ड के काम के लिए, तो यहाँ पर जो है अशीमा की जो एडवाइस है वो सही है या नहीं है, अब वो देखेंगे हम क्वेश्चन में, ठीक है। अब ए वो क्या था, ए वाला पार्ट क्या था, yes since six section 498 has now been change the Shamita's husband action would now be an offence under the change section. मेरे को बताइए सही है या नहीं है, मैं अगला भी पढ़ देता हूँ। No since Ashima has been unsuccessful in having Ashwini's convict under that section in past. Yes since the passing the C point D point. बताइए कौन सा सही है फटाफट, चलो मैं बता देता हूँ। इसके अंदर देखिए अगर डी की बात करें, no since Ashima is only Shamita's friend and only the married woman herself can file a complaint of 498 A, गलत। अब सी पॉइंट कहता है yes since the passing of the protection of women as result is Shamita's action being made illegal, जब since passing the protection of married women, नहीं ये भी गलत। 498 की तो बात ही नहीं कर रहा ना, ओ मतलब ये जो protection of married women act है तो 498 की बात ही नहीं कर रहा, तो ये तो ऑप्शन बनता ही नहीं। अब ये कहता है no since Ashima has been unsuccessful in Ashima convict under this section, अरे ये तो बिल्कुल भी नहीं है, इसको हटाओ, ये वाला है। अब कैसे मैं आपको बताता हूँ। Yes since section 498 has now been change, जो मैंने भी आपको बताया था कि वहाँ कंडीशन कुछ और थी, यहाँ कुछ और है, यहाँ पे सेक्शन हो गया change, and Shamita's husband action would not be an offence under the change section 498 है, ठीक है। तो ये जो ए वाला पॉइंट है ये बिल्कुल ही ठीक है आपका, बाकी ऑप्शन गलत है, ठीक है। तो अब ये हो गया, ठीक है। तो अभी थोड़ा टाइम ज़्यादा हो गया, मेरे को हालांकि लगा था कि मैं दो कवर अप कर दूंगा, बट दो कवर अप मैं नहीं कर पाया, लेकिन कोई नहीं, आ, देख लिया आपने, होपफुली आपको समझ आया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया, आपको कुछ कमी लगी है या कहीं पर क्लैरिटी नहीं है, या आपको कुछ लगा है कि यार ये बात बतानी थी या कुछ और था, तो वो कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन करके ज़रूर बताना, क्योंकि आज के लिए हम यही वाला करेंगे पैसेज। नेक्स्ट किसी वीडियो में हम करेंगे, क्योंकि हमारा काम बस मेन Legal Reasoning को लेकर है और एक आपकी जीके करंट अफेयर जो है उसको लेकर है, तो इसी चीज़ के रिगार्ड में हम काम करेंगे जो मेन आपके लिए। अगर आपको कुछ भी दिक्कत लगती है, कुछ भी चीज़ लगती है ये होना चाहिए वो होना चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मेंशन करके बताइए। तो और बाकी मैं जो क्विज क्वेश्चन है, मैं एक एक क्वेश्चन उस पर डालता रहता हूँ अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, तो आप जाइए लीगल मैन से इंस्टाग्राम अकाउंट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी अपना मैं वो डाल दूंगा लिंक, तो वहाँ जाइए देखिए, आप आंसर वगैरह करिए और कुछ भी आपको कमी या कुछ लगता है वो बताइए। बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।